आइए ज़रा बॉनेट खोलना। आपको पता है मैं अभी पिछले दिनों ट्रैवल कर रहा था, शहर से बाहर मुझे जाना पड़ा। तो आपको पता है जब भी आपने लॉन्ग ट्रैवल करना होता है तो आप अपनी गाड़ी के टायर की हवा चेक करवा रहे होते हैं, रेडिएटर का coolant सही है, बराबर है कि नहीं। तो मैंने भी रूटीन चेक करवा रहा था, तो मैंने क्या देखा कि मेरी गाड़ी का coolant जो है वो मिनिमम से भी नीचे गया हुआ था। अब ये किया स्पोर्टेज है और अब मुझे वहाँ से मजबूरन एक लेना पड़ गया coolant, जो कि आपको पता है जो पंप होते हैं फिलिंग स्टेशन, उसके ऊपर स्टोर्स होते हैं, वहाँ पर वो दे रहे होते हैं। मैंने इसलिए ये स्टिकर ज़रा फाड़ दिया है ताकि मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लेना चाहूँगा। मैं आपको बताऊँगा कि ये मुझे वहाँ पर आठ सौ रुपये का मिल गया। अब मैंने तो वक्ती तौर पे अपना ज़ाहिर बात है काम करना था, निकलना था, मैंने तो डलवा लिया। लेकिन इस तरह के बहुत से लोग होंगे जो डेली बेसिस पे ट्रैवल करते हैं। अब उनको ज़ाहिर बात है coolant चाहिए और इकोनॉमिकल प्राइस में चाहिए। मैं आपको बताऊं, ये वन ट्वेंटी रुपीज़ का है, एक सौ बीस रुपए का, एक सौ बीस रुपए का एम का coolant, जो कि ये इसके अंदर फिल भी करेंगे, अभी आपको दिखाएंगे। और कहाँ आठ सौ रुपए का, कहाँ एक सौ बीस रुपए का। आप घर बैठे इसको मंगवाएं, अपनी गाड़ी की डिग्गी के अंदर रखें। कभी भी आपको जब ऑयल चेंज करवाते हैं तो आप coolant भी ज़रा फिल कर लें, चेंज करवा लें। तो ये 500 हंड्रेड एम एल की बॉटल है, आए दिखाते हैं आपको। ये चाइना का है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, लोकल जो होता है वो जो टिन पैक के अंदर आता है वो नहीं है। आप कहीं भी इसे टेस्ट करा लीजिएगा, चेक करा लीजिएगा। एक तो इसके काफ़ी हद तक ये एंटी रस्ट होता है, क्योंकि अच्छे केमिकल्स बने होते हैं ना इसके। खैर मैं यहाँ से ये ओपन करता हूँ इसको ताकि फिल करें हम और इसका जो मिनिमम मैक्सिमम लेवल है वो हम करें। अच्छा ये भी बता दूं, ये ग्रीन कलर का है, जो एक्चुअल कंपनी की तरफ से भी कलर ग्रीन होता है, तो आप वो डाल सकते हैं इसके अंदर। खैर मैं इसके अंदर फिल करता हूँ। शायद बहुत से लोग कमेंट्स में लिखेंगे कि हम तो पानी डाल के ही काम चला लेते हैं। और भाई रेडिएटर के लिए coolant बना हुआ है, कंपनीज भी गाड़ियों के अंदर coolant डाल के देती है, पानी नहीं डाल के दे रही होती, क्योंकि coolant ही है जो रेडिएटर का टेम्परेचर मेंटेन रखता है। आगे सर्दियां आ रही हैं, उसमें एंटी फ्रीज वाला वेरिएंट भी हम लेके आएंगे। अभी भी बॉटल काफ़ी पड़ी हुई है। सो, आप एक बोतल नहीं, दो बोतल ले सकते हैं, तीन ले सकते हैं। बात यह तब भी ये आपको सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकल पड़ती है। और अगर ऑर्डर करना चाहते हैं तो घर बैठे SehgalMotors.pk की वेबसाइट से ऑर्डर कर सकते हैं, नहीं तो हमारी किसी भी नियरेस्ट स्टोर पे, आउटलेट पे जाके, लाहौर शहर में आठ ब्रांचेज है, वहां पे जाके ये खरीद सकते हैं एम का coolant. और स्पेस करने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें SehgalMotors.pk। अल्लाह हाफिज़।